नमस्कार दोस्तों, पत्नी द्वारा पति के पैर दबाने से क्या लाभ होता है, आज हम आपको इसका पौराणिक महत्व बताने जा रहे हैं। साथ ही पति अगर पत्नी के पैर दबाता है तो इसका क्या अर्थ होता है। प्राचीन काल में मनुष्यों में सत्व गुण का प्रभाव अधिक होता था, इसी कारण उनमें दोष कम और गुण अधिक हुआ करते थे। उनमें प्रेम अधिक और घृणा कम हुआ करती थी। इसी कारण से वे सुखी और समृद्ध रहते थे। लेकिन जैसे ही कलयुग का प्रारंभ हुआ, तभी से मनुष्यों में तमोगुणों का विकास अधिक होने लगा और मनुष्य तामसी प्रवृत्ति का बन गया। आज के जमाने में मनुष्यों में संस्कार कम ही देखने को मिलते हैं। इसी कारण वे एक दूसरे से प्रेम कम और द्वेष अधिक करते हैं। आजकल महिलाएं चरित्रहीन व्यवहार को ही उचित मानने लगी है। उनके लिए शादी मात्र एक खेल बनकर रह गया है। प्राचीन काल में स्त्रियों को घर की लक्ष्मी माना जाता था और उनके घर में प्रवेश करने पर सुख और समृद्धि बढ़ती थी। लेकिन आज के इस आधुनिक दौर में हमारे बीच मान सम्मान और भी कम होता जा रहा है और मनुष्य अत्यधिक लालची बनता जा रहा है। विवाह होने के कुछ ही समय के पश्चात पति और पत्नी में झगड़े होने लगते हैं। पत्नी अपनी मर्यादाओं को भूलकर पति का अपमान करती है और पति भी अपनी मर्यादाओं को भूलकर अपशब्द का उपयोग करते हैं। इसी कारण घर से सुख और शांति चली जाती है। माना गया है कि जिस घर में सदा सर्वदा क्लेश और झगड़े होते रहते हैं, ऐसे घर से लक्ष्मी सदा के लिए चली जाती है। इसी कारण स्त्री और पुरुष का यह कर्तव्य है कि वे अपने संस्कारों का प्रदर्शन करते हुए कभी ऐसा कोई अनिष्ट कार्य ना करे जिससे उन्हें जीवन भर दरिद्रता का सामना करना पड़े। हमारे बुजुर्गों ने बताया है कि पति और पत्नी में मधुर संबंध होना चाहिए, एक दूसरे के प्रति पूर्ण विश्वास और सद्भावना होनी चाहिए, क्योंकि आज जो हमारे बच्चे देखते हैं वही हमसे सीखते हैं और यही अच्छे संस्कार भविष्य में बच्चों के काम आते हैं। शास्त्रों के अनुसार पत्नी द्वारा पति के पैर दबाने का बड़ा ही महत्व है। आपने देखा होगा कि मां लक्ष्मी शेषनाग की शैया पर भगवान विष्णु के चरणों के समक्ष बैठकर उनके चरण दबाती है। इसलिए यही कारण है कि महिलाओं को धन की devi lakshmi का स्थान दिया गया है। शास्त्रों के अनुसार जो स्त्री अपने पति के पैर दबाती है उस घर में सदैव सुख और समृद्धि बनी रहती है और ऐसी महिलाओं पर devi lakshmi की कृपा सदैव बनी रहती है। इसके पीछे ग्रहों के प्रभाव की भी मान्यता है। ऐसा माना जाता है पुरुष के पैर से लेकर पिंडली तक का भाग भगवान शनिदेव का होता है और वही स्त्री के कलाई से लेकर उंगलियों तक का भाग शुक्र का होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब शुक्र का प्रभाव शनि पर पड़ता है तो इससे धन की प्राप्ति होती है, अर्थात स्त्री की उंगलियां पति के चरणों को स्पर्श करती है तो इससे धन की प्राप्ति होती है और घर में सुख और समृद्धि बढ़ती है।
इसलिए स्त्री के द्वारा पति के चरण दबाने पर ऐसे घर में लक्ष्मी सदैव विराजमान होती है और व्यक्ति के घर में सुख और समृद्धि बढ़ती है। साथ ही स्त्री के कोमल हाथों को दर्दनाशक माना गया है। उनके हाथों से बना भोजन अमृत के समान होता है तथा उनके द्वारा पैर को स्पर्श करने पर पुरुष के सभी पाप कर्म एवं दुखों का नाश होता है। स्त्री के हाथों में वह शक्ति होती है कि वह पुरुष के जीवन में आई सभी नकारात्मकता को दूर कर सकती है। यही कारण है कि शास्त्रों में स्त्री को पति के पैर दबाने का विधान किया गया है, परंतु पुरुषों को पत्नी के पैर दबाना अनुचित माना गया है, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार बड़े लोग अपने से छोटी उम्र के व्यक्ति के पैरों को स्पर्श नहीं करते। इससे पुरुष अपना सम्मान खो सकता है। साथ ही इससे पुरुष की लाचारी स्पष्ट होती है। ऐसा पुरुष पत्नी के धन पर जीवन गुजारा करने वाला होता है, परंतु अगर पत्नी बीमार है या फिर उसे कोई पीड़ा है तो उसे आराम दिलाने के लिए अगर ऐसा किया जाए तो उचित है। आपके विचार से क्या ऐसा करना सही है? हमें कमेंट में अवश्य बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे Like करें, Comment करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।